महाराश को सोगात थी जो आ रहे हैं प्रधानमत्वी नरीद्र मोधी संबोधित कर रहे हैं वर्चोली दिखा रहे हैं आपको चत्रपति सिवाजे महाराश बाबा साब अमबेड कर जोती बाब फुले सावित्री बाई फुले जैसी विभूतियों के आसे वाद से हो रहा है साथियों अभी कल ही हरियाना और जम्मु कश्मिर के चुनाव परणाम आए है हरियाना ने बता दिया है देश का मूड क्या है मिजाज क्या है दो बार कारकाल पूरा करने के बाद लगातार तीसरी बार चुनकर आना अईतिहासिक है कॉंग्रेस का पूरा इको सिस्टिम अर्बन नक्सल का पूरा गिरो जनता को गुम्रा करने में जुटा था लेकिन कॉंग्रेस की सारी साजी से द्वस्त हो गई उन्होंने दलीतों के बीच जुट फैलाने की कोशिश की लेकिन दलीत समाज ने इनके खतरनाग इरादों को बांप लिया दलीतों को ऐसास हो गया कि कॉंग्रेस उनका आरक्षन छीन कर अपने वोट मेंग को माटना चाहती हैं आज हरियाना के दलीत वर्ग ने बीजेपी को रिकॉर्ड समर्थन दिया है हरियाना के ओवी सी बीजेपी के विकास कारियों को देख कर उसके साथ है कॉंग्रेस ने किसानों को भड़काया लेकिन किसानों को पता है कि उसे उसे फसलों पर MSP किसे ने दी हरियाना के किसान बीजेपी की किसान कल्यान योजनाओं से खुश है कॉंग्रेस ने युवाओं को टार्गेट किया और अलग-अलग तरीके से उने भड़काने की कोशिश की लेकिन हरियाना के नौजवान हमारी बहने बेटियां अपने उजवल भविश के लिए भाजपाप पर ही भरोसा कर रहे हैं कॉंग्रेस ने सारे हतकंडे अपनाए लेकिन हरियाना की जनता ने दिखा दिया वो अब कॉंग्रेस और अर्बन नक्सल के नफरती शडियंत्रों का शिकार नहीं होने वाले साथियों कॉंग्रेस हमेशा बाटो और सत्ता पाओ के फॉर्मिले पर चली है कॉंग्रेस ने बार बार ये सित्य किया है कि वो एक गैर जिम्मेदार दल बन गया है वो अभी भी देश को बाटने के लिए नए नए ने नेरेटिव घट रही है कॉंग्रेस समाज को बाटने का फॉर्मिला लाती रहती है कॉंग्रेस देश के मतदाताओं को गुम्रा करने से वाज नहीं आ रही है कॉंग्रेस का फॉर्मूला साफ है कि मुसल्मानों को डराते रहो, उनको भाय दिखाओ, उनको वोट बेंक के कन्वर्ट करो और वोट बेंक को मजबूत करो कॉंग्रेस के एक भी नेता ने आज तक कभी नहीं कहा कि हमारे मुसलिम भाई बेहनों में कितनी जातियां होती हैं, मुसलिम जातियों की बात आते ही कॉंग्रेस के नेता पर मुँपर ताला लगा कर बैठ जाते हैं, लेकिन जब भी हिंदू समाज की बात आती है, तो कॉंग्रेस उनकी चर्चा जाती से ही शुरू करती हैं, कॉंग्रेस की नीती हैं, हिंदूों की एक जाती को दूसरी जाती से लड़ाओ, कॉंग्रेस जानती हैं कि जितना हिंदू पटेगा, उतना ही उसका फाइदा होगा, कॉंग्रेस किसी भी तरीके से हिंदू समाज में आग लगाए रखना चाहती हैं, ताकि वो उस पर राज नितिक रोटियां सेकती नहें, भारत में जहां भी चुना होते हैं, वहां कॉंग्रेस यही फॉर्मूला लागू करती हैं, अपना वोट बेंग पक्का करने के लिए, कॉंग्रेस समाज में जहर घोलने के हर हतंडे अपना रही है, कॉंग्रेस पुरी तरह से सांप्रदाइक और जातिवाद का चुनाव लड़ती रहती हैं, हिंदू समाज को तोड़ कर उसे अपनी जीत का फॉर्मूला बनाना, यही कॉंग्रेस की राजनिती का आधार है, कॉंग्रेस भारत के सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय की भावना का दमन कर रही हैं, सनातन परंपरा का दमन कर रही हैं, जिस कॉंग्रेस ने इतने वर्षों तक देश्ट पर राज किया, वो सत्ता में वापस के लिए इतनी बैचेन हैं कि हर रोज नफरत की राजनिती कर रही हैं, कॉंग्रेस की पुरानी पीडी के नेता भी बेबस हैं, और सहाए है कि उनकी इस पार्टी की क्या स्थिती हो गई हैं, कॉंग्रेस की ये स्थिती होने वाली हैं, कॉंग्रेस नफरत फैलाने की सबसे बड़ी फैक्टरी बनने वाली हैं, ये गांधी जी ने आजादी के बाद ही समझ लिया था, इसलिए ही गांधी जी ने कहा था कि कॉंग्रेस को खत्म कर देना चाहिए, कॉंग्रेस खुद खत्म नहीं हुई, लेकिन आज देश को खत्म करने पर तुली हुई है, इसलिए हमें सावधान रहना है, सतर्क रहना है, साथियों मेरा पक्का विश्वास है, समाज को तोड़ने की आज जो कोशिच हो रही है, ऐसी हर साजिश को महराष्टर के लोग नाकाम करके रहेंगे, महराष्टर के लोगों को देश के विकास को सर्वो पर ही रखते हुए, एक जुट होकर बीजेपी महायुति के लिए वोट करना है, हरियानातर भाचपा जिंकली अता महराष्टर या पिक्षा मोठा विजय मिलवाय चाहे। साथियों, पिछले दस वर्ष में हमने देश के विकास के लिए आधुनिक इन्फरा बनाने का एक महा यगन शुरू किया। आज हम सिर्फ बिल्डिज नहीं बना रहे हैं, हम एक स्वस्त और सम्रुद्ध महराष्टर की नीव रख रहे हैं। एक साथ दस नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की शुरूवात ये केवल दस नए समस्तानों को तैयार करना नहीं हैं। ये लाखों लोगों के जीवन को बहतर बनाने का महा यग्य है। ठाने, अंबरनात, मुंबई, नासीक, जालना, बुल्धाना, हिंगोली, वाशीम, अमरावती, भंडारा और गडचिरोली। ये Medical College इन सभी जिलों में और आसपास के क्षेत्रों में लाखों परिवारों की सेवा का केंद्र बनेंगे। इनके चलते महाराष्ट में 900 Medical सीटे बढ़ रही हैं। अब महाराष्ट में Medical सीटों की संख्याल लगभाग 6,000 हो जाएगी। इस बार लाल के लिए से देश्ट ने संकल पलिया है कि Middle Class में, Medical Line में, Medical Line में 75,000 नई सीटे जोड़ी जाएगी। आज का ये आयोजन इसी दिशा में भी बड़ा कदम है। साथियों, हमने Medical सिख्षा को सूलब बनाया है। इससे महाराष्ट के युवाओं के लिए नए अवसरों के दरवाजे खुल गए हैं। हमारे गरीब और मद्यमबर के जादा से जादा बच्चे डॉक्टर बने। उनका सपना पूरा हो। ये हमारी सरकार की प्राथ्फिक्ता है। एक समय में इस तरह की पढ़ाई के लिए मात्रु भाषा में किताबे ना होना भी बड़ी चुनोती थी। हमने महाराष्ट के युवाओं के हितों को ध्यान में रखते हुए ये बेजभाव भी खत्म किया है। अब महाराष्ट के युवाओं मराथी भाषा में मेडिकल की पढ़ाई कर पाएंगे। मराथी भाषा में पढ़कर वो डॉक्टर बनने का सपना पूरा करेंगे। साथियों, जीवन को आसान बनाने का हमारा प्रयास गरीबी के खिलाब लड़ाई का बहुत बड़ा माध्यम है। कॉंग्रेज जैसी पार्टियों ने तो गरीबी को अपनी राजनिती का इंदन बना रखा था। इसलिए वो गरीब को गरीब बनाए रखती थी। लेकिन हमारी सरकार ने एक दसक के भीतर भीतर पचीस करोर लोगों को गरीबी से निकाला है। और देश में स्वास्त सेवाओं का काया कल्प इसका एक बड़ा आधार बना है। आज हर गरीब के पास मुप्त इलाज के लिए आईश्मान काड है। अब सभी देश वास्यों में जो भी सत्तर के उपर के हैं, अब सत्तर साल की उम्र के बुजुर्गों को भी मुप्त इलाज मिल रहा है। जन आउशदी केंद्रों पर बेहत कम कीमत पर जरूरी दवाईयां मिल रही है। हाट मरीजों के लिए स्टेंट 80-85 परसंट तक सस्ते किये गए हैं। हमने कैंसर के इलाज की लिए जरूरी दवाईयों के लिए उसके दाम भी कम किये हैं। सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों के संख्या बढ़ने से भी इलाज सस्ता हुआ है। आज गरीब से गरीब देशवासी को मोदी सरकार ने सामाजीक सुरक्षा का मजबुत कवच दिया है। साथियों दुनिया किसी देश में तभी विश्वास करती हैं जब वहां का युवा आत्म विश्वास से भरा होता है। आज युवा भारत का आत्म विश्वास भारत के उजवल भविश्की नई कहानी है। दुनिया के बड़े बड़े देश आज भारत को मानव संसाधन के बड़े केंद्र के रुप में देख रहे हैं। हमारे युवाओं के पास पूरी दुनिया में सिख्षा स्वास्थ से लेकर स्वाफ्पेर तक हर क्षेत्र में अपार आउसर है। इसलिए हम अपने युवाओं को ग्लोबल स्टैंडर के मुताबिक स्किल्ड बना रहे हैं। आज हम माहराज्ट में विद्या समिक्षा केंद्र जैसे प्रकल्प भी शुरू कर रहे हैं। आज हमने मुंबई में इंडियन इंस्टिटूट अब स्किल्स का शुभारम भी किया है। इसमें युवाओं को फ्यूचर ओरियन्टेट ट्रेनिंग मिलेगी। उनके टैलेंट को बजार की डिमांड के मुताबिक आगे बढ़ाया जाएगा। हमारी सरकार ने युवाओं को पेड इंटरंशिप देने की शुरुवाद भी की है। भारत की इतिहात में पहली बार इस तरह की पहल हुई है। अब युवाओं को पांच हजार रुपिये इंटरंशिप के तौर पर मिलेंगे। मुझे खुशी है कि हजारों कमपनिया इस अभियान में जुड़ने के लिए युवाओं को इंटरंशिप में मदद करने के लिए रजिस्टेशन करा रही है। इस पहल से युवाओं की नीव मजबुत होगी। उनको नया अनुभों मिलेगा और उनके लिए नये अवसरों की रह आसान होगी। भाई और भेनों युवाओं को लेकर भारत जो प्रयास कर रहा है। उसके परणाम भी लगातार सामने आ रहे हैं। आज हमारे एजुकेशन इंस्टिटूट्स दुनिया के टॉप इंस्टिटूट्स की बराबरी कर रहे हैं। अभी कल ही वर्ल्ड युनिवर्सिटी रैंकिंग आई है। इस रैंकिंग के अनुसार भारत में युवाओं के लिए उच्च शिक्षा की रिसर्च की क्वालिटी बदल रही है। साथियों, आज पूरी दुनिया की नजर भारत पर है। भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थिववस्ता बन चुका है। अब ग्लोबल एकोनामिका फ्यूचर भारत से जुड़ा हुआ है। भारत की ये आर्थिक प्रगती नए अवसरों को लेकर आ रही है। ऐसे क्षेत्र जिनकी दसकों तक कॉंग्रेस ने उपेक्षा की, आज भोक्षेत्र भी असीब अवसरों का स्त्रोध बन रही है। जैसे टुरिजम का उदारण है, महराष्टा के पास कितनी अमुल्य विरासत है, महराष्टा में कितने सुन्दर प्राकृतिक स्थल है, आध्यात्मिक केंद्र है, इनके इर्दगिर्थ हजारों लाखों करोड की एकोनामिक विक्सित हो सकती है। लेकिन इन अवसरों का वैसे उपयोग नहीं हुआ, जैसा होना चाहिए था। कॉंग्रेस को न विकास से मतलब था, न विरासत से मतलब था। हमारी सरकार में विकास भी है, विरासत भी है। हम अपने सम्रुद्ध अतीच से प्रेणा लेकर उजवल भविश का निर्मान कर रहे हैं। इसलिए आज शिर्डी एरपोर्ट के लिए नए टर्मिनल बिल्निंग का सिलान्यास, नाकपूर एरपोर्ट का आधुनी कराण, ऐसे ही कितने ही विकास कारिय आज अनवरत महराष्ट में चल रहे हैं। शिर्डी एरपोर्ट के नए टर्मिनल से साई बाबा के भक्तों को काफी सुविदा होगी, देश विदेश से बड़ी संख्या में स्रद्धालू यहां आ सकेंगे। कुछी दिन पहले मैंने अपग्रेडेड सोलापूर एरपोर्ट का लोकारम भी किया था। जब स्रद्धालू एक जगा आएंगे सनी, शेंगणपूर, तुल्या भवानी, कैलास मंदीर जैसे आजपास के दूसरे स्थानों पर भी जरूर जाएंगे। इससे महाराष्ट की परियतन एकोनोमी को बुष्ट मिलेगा। रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। साथियों, हमारी सरकार का हर निणय और हर नीती केवल केवल एक ही लक्ष के लिए समर्पित है और वो लक्ष है विक्षिद भारत। और इसके लिए हमारा विजन है गरीब, किसान, युवा और महिलाओं का कल्यान। इसलिए विकास का हर प्रोजेक्ट गाउं, गरीब, मजदूर, किसान के लिए समर्पित होता है। सिरिडी एरपोर्ट में जो अलग-अलग कार्गो कॉम्प्लेक्स बनना रहे है।